आज हम बनाएंगे लौकी से सुपर टेस्टी, बहुत ही यम्मी लौकी की ऐसी रेसिपी जिसे एक बार आप बना लेंगे ना तो यकीन मानिए सप्ताह में चार बार आप इसे बनाकर खाएंगे, या यूँ कहे कि हर बार खाना खाने के बाद आपको मन करेगा कि दो चम्मच लौकी की ये रेसिपी खा लें। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप सब अपने घर में इसे बनाकर। इसके लिए जो हमें लौकी इस्तेमाल करनी है ना, वो बिना बीज वाला जो लौकी आता है ना छोटा-छोटा, वही इस्तेमाल करना है। उससे ही ये जो रेसिपी है ना बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो सबसे पहले ये जो लौकी है इसे छील करके हम कद्दूकस कर लेंगे। यहाँ पे सारे लौकी को अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं लौकी को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हम पकाएंगे। तो एक कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें डालेंगे घी। घी आप अपने श्रद्धा अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार कम ज़्यादा आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पर इस रेसिपी में थोड़ा सा ज़्यादा घी डालिएगा ना तो बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा। इस घी में हम कुछ ड्राई फ्रूट्स भून लेंगे। तो यहाँ पे काजू बादाम मैंने इस्तेमाल किया है। पहले ये जो काजू बादाम है ना, इसे हमें कुछ सेकंड के लिए भूनना है। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है ड्राई फ्रूट्स भुनने में। आप इसमें अपनी इच्छा अनुसार ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। जैसे कुछ सेकंड हो जाएगा काजू बादाम भूनते हुए, इसमें हम कुछ किशमिश भी डालेंगे और इसे भी हम भून लेंगे। किशमिश भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, इसलिए पहले थोड़ा सा काजू बादाम भून लेंगे, उसके बाद किशमिश डालेंगे। आप देख सकते हैं कलर चेंज होने लगा है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से ये जो ड्राई फ्रूट्स है भून चुके हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे घी से और इसे रख देंगे ठंडा होने के लिए। इस तरीके से ड्राई फ्रूट्स को घी में भून करके इस रेसिपी में इस्तेमाल करेंगे ना तो बहुत ही टेस्टी ये जो लौकी की रेसिपी है बनकर तैयार होगी। तो अब इसे साइड में रख देते हैं। जब ठंडा हो जाएगा ना तब इन्हें हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब ये जो घी बच गया है ना, इसी घी में ये जो लौकी है इसे डाल देंगे। घी में ये जो लौकी है इसे भुनना बहुत ज़रूरी है, तो अच्छे से पाँच से सात मिनट इस लौकी को हम भुनेंगे। इसे हमें तब तक भुनना है जब तक कि लौकी से घी सेपरेट ना हो जाए, घी ना छोड़ दे ये और इसके अंदर जो एक्स्ट्रा पानी है ना वो सूख ना जाए। तो फ्लेम मीडियम रखें और चलाते हुए अच्छे से भून लें। लगभग पाँच से सात मिनट हो चुका है इसे भूनते हुए। आप देख सकते हैं घी सेपरेट होने लगा है, घी छोड़ दिया है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको लौकी जो है ना उसे पहले आपको भून लेना है। जब लौकी भुन जाएगा तब अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो यहाँ पे ये मलाई के साथ मैं दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। लगभग एक कप, एक बड़ा कप मैं यहाँ पे दूध डाल रही हूँ मलाई के साथ। अगर मलाई इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं आप तो फिर आप इसमें दो से ढाई कप दूध का इस्तेमाल करें। मैं मलाई के साथ दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ, इसलिए मैंने लगभग एक कप दूध और मलाई डाली है। अच्छे से चलाते हुए अब ये जो लौकी है ना इसे हम दूध के साथ पकाएंगे।
इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो दूध हमने डाला है ना इसमें वो सूख ना जाए। तो फ्लेम यहाँ पे आप मीडियम कर लें और अच्छे से चलाते हुए आप इसे पकाएं। आप इसमें नारियल का बुरादा डाल सकते हैं या फिर ज़रा सा मिल्क पाउडर भी आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पे दूध जो हमने डाला था वो सूख चुका है, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। अब हमें इस स्टेज पे जब इस तरह से दूध सूख जाए तब हम इसमें डालेंगे चीनी। तो इच्छा अनुसार जितना मीठा हमें ये चाहिए रेसिपी उतना ही चीनी डालेंगे। कुटी हुई हरी इलायची डाल देंगे। चार से पाँच हरी इलायची को मैंने कूट करके उसके बीज का इस्तेमाल किया है। और अब इसे हम चलाते हुए फिर से पकाएंगे। दोबारा से इसमें से पानी रिलीज होगा जब चीनी पिघलेगा तो। तो हमें क्या करना है कि फ्लेम मीडियम कर लेना है और इसे चलाते हुए हमें घी सेपरेट होने तक इसे पकाना है। अच्छे से सुखा लेना है इसे। थोड़ी ही देर में लगभग पाँच से सात मिनट लगेंगे, दोबारा से ये अच्छे से सूख जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले से ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इस स्टेज पे डाल देंगे कटी हुई ड्राई फ्रूट्स। इस तरह से बहुत ही टेस्टी lauki ka halwa बनकर तैयार होता है। ये जो halwa है ना, इस हलवे के आगे आपको गाजर का halwa, मूंग दाल का halwa सब फीका लगने वाला है। अगर आपको यकीन ना होना तो आप एक बार लौकी का ये जो halwa है इसे इस तरीके से बना करके खाइएगा और फिर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही टेस्टी लगता है ये halwa. मेरे घर में मेरे हस्बैंड को, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद है ये halwa. तो आप भी अपने घर में इसे बनाकर ट्राई कीजिएगा, बहुत आसान है इसे बनाना, आप देख ही सकते हैं। और अभी लौकी का सीज़न भी है, ऐसे में ये halwa बनाना तो बनता ही है। साथ ही साथ नवरात्रि चल रही है तो अगर कोई फास्टिंग में है तो भी इसे बनाकर खा सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हलवे से घी सेपरेट होने लगा है, मतलब कि ये जो halwa है ना बन करके रेडी है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। तो इस तरीके से आप बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी lauki ka halwa बनाकर तैयार कर सकते हैं। ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।